नमस्कार दोस्तों आप सभी कैसे हो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक फूल के जवरदस्तोर इतने बहतरीन फायदों के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके बारे में कभी आपने जिंदगी में भी नहीं सोचा होगा जो आपके आसपाल से आसाने से फूल मि आपके चैरे पर गलो नहीं रह पाता आपका चैरा मुर्ज आ गया है जल्दिस से बुड़ापा आ गया है आपका सरीर काफी दुबला पतला और कमजोर रहता है और आप चाहते हैं कि जल्दिस से बुड़ापन आए हमेशा जवान बने रहे हैं तो आप इस वीडियो को ध्या पर दस्तोर भेटरीन फायदे हैं प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना मत भूलिएगा क्योंकि आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन अप होता है और मैं आपके लिए नई नई वीडियो लाता रहता हूँ मेरा मन करता है आपके लिए वीडियो बनाने का कि मैं जल्द जी को भाईया को किसी को भी high blood pressure की problem रहती है आजकल बदल दी हुई life style के काड़े यंगस्टर को भी high BP की problem होने लग गई है जिस्से हमारा सरीर डेमेज हो जाता है हमारा लीवर डेमेज हो जाता है जिससे बचने के लिए हमें आइरवेदा की और जाना पड़ता है तो आपको क नहीं भी किसी भी राज्ये में, किसी भी इस्तान पर आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे, जो पूरे बारा महीने तक इसके फूर लगे रहते हैं, जिने हम भगवान के मंदिर में या चड़ाने के लिए इस्तेमाल भी करते हैं, अगर हाइप बीपी की प्रोब्लम रहती है, तो आप सदावार के पोदे की जड़ को अपने घर पर ले आएं, और इस जड़ को एक गिलास पानी में रात बर भिगो दें, अच्चे से धोने के बाद में, और इसे पूरी रात ऐसे ही पानी में रखें, सुबह उठकर आप इसे एक गिलास पानी को जड़ सही तुबाले, जब पानी आदा गिलास रह जाए, तब आप चाई या कोफी की तरह सी सी करके आपको इसका सैवन करना, आपको इसके इतने जवरदस्तुर बहतरीन फायदे देखने को मिलेंगे, कि कभी आपने सोचा भी नहीं होगा, तीन से चार दिन में ही बीपी कंट्रोल होना सुरू हो जाएगा, और साथ में अगर आप बाबा रामदेव जी के दुवरा बताएगे, अनुसार योग करते हैं, प्रनायाम करते हैं, अनुलोम विलोम करते हैं, तो तीन से चार दिन में आप घर बैटे, आसानी से हाई ब्लड फ्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं, चलिए बात करते हैं, दूसरे बड़े फायदे की, जिनका चैरा बिल्कुल मूर जा गया है, जिनके चैरे पर बुड़ापा आ चुका है, जिनके चैरे पर बिल्कुल भी गलो नहीं रहा है, उन लोगों की लिए भी ये बहुती जवरतस और बहतरीन फायदा देने वाला है, आप एकदम से गोरा दिखना चाहते हैं, या पर चैरे पर फोड़े पुंसिया पिंपल्स होने के कारण आपका चैरा बिल्कुल भद्दा दिखने लग गया है, तो आप एक बार इस सीज का जरूर इस्तेमाल करें, आखों की नीची dark circle है, यानि की काले घेरे बन गये हैं, तो भी आप इस सीज का एक बार जरूर इस्तेमाल करें, बस कुछ दिन के इस्तेमाल से ही, आप हमेशा हमेशा के लिए इन सभी प्रोब्लम से छुटकार पा लेंगे बस इस उपाई को करने के लिए आपको करना क्या है 10 ग्राम सदावार के फूल लेने है साथ में आपको 10 ग्राम गाय का दूद इन दोनों को एक साथ में आपको पीस लेना है इसका अच्छे से पेस्ट बना लेना है और इसे अपने चहरे पर मसाज करते हुए एक सप्ताहा तक लगातार आपको इसकी मसाज करनी इसको अपने चहरे पर लगाना है 10 से 15 मिनट तक अपने चहरे पर लगाने के बाद आपने चहरे को वोश भी कर सकते हैं इसके भी इतने जवरदस्तोर बहतरीन फाइदे होंगे कि आपका चैरा बहती जवान और खिले उठेगा जो बुड़ापे की और अगरसर हो रहे थे वो बिल्कुल जवानी की और अगरसर होने दिख जाएंगे साथी बात करते हैं अगले बेनिफिट्स के अगर आपके बाल भी दिन बदिन जड़ते जा रहे हैं या फिर आपके बाल सपेद होते जा रहे हैं या फिर आप किसी भी तरह के कोई नुस्के मेडिशिन आजमा कर देख चुके हैं तो एक बार इसे आप जरू ट्राइ करके दे दो चमच एलोवरा जेल के साथ में आपको लगभग 10 ग्राम फूलों को पीश कर चठनी बना लेनी है और इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके अपने बालों में लगा लेना है लगभग आदे गंठे से लेकर 40 मिनड़ तक आपको अपने सर पर इसे लगा रहना देना है अगर आपके बाल समय से पहले सपेद हो चुके हैं तो ये नुस्का आप एक बार जरू ट्राइ करके देखें चलिए बात करते हैं अगले फायदों की जिन लोगों को बार बार कमजूरी की समस्चा रहती है जो लोग जल्दी से ठक जाते हैं जो थोड़ा सा काम भी नहीं कर पात को सदाबार की जड़ का चूरन और पांच ग्राम या आपको अश्वय गंदा पाउडर का चूरन दोनों को मिक्स करके रात को सोते समय दूद के साथ में आपको सैवन करना है कुछ दिनों के इस्तेमाल से या आप में इतनी जवरदस तोर बहतरीन ताकत देखने को मिलेंग कि कभी आपने सोच अभी नहीं होगा